शायद सरकार के मन में वीर कुंवर सिंह के लिए सिर्फ इतना ही रह गया है कि उनके नाम पे सैकड़ों सम्मेलन Patna में कराए जाते हैं। जो हत्या हुई है उसका अगर सही जांच नहीं हुआ तो इसका भुगतान Bihar के साथ साथ देश की सरकार को भी करना होगा। यह किसी क्षत्रिय समाज का अपमान नहीं है, यह देश का अपमान है।
बाबू वीर कुंवर सिंह के परपोते की जब जैसे ही हत्या हुई उसके बाद से ही पूरे Bihar में और पूरे देश में भूचाल आया हुआ है। खास करके जो तमाम क्षत्रिय समाज के लोग हैं वो इस बात को लेकर काफ़ी आक्रोशित हैं। इसको लेकर हम बात करेंगे, Patna High Court केअधिवक्ता है ऋतुराज सिंह। कैसे देखते हैं बाबू वीर कुंवर सिंह जो Bihar और पूरे देश के धरोहर हैं, उनके परपोते की प्रशासन द्वारा ही हत्या कर।
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि बाबू वीर कुंवर सिंह किसी क्षत्रिय की पहचान नहीं थी, इस देश के धरोहर हैं। मुझे लगता है कि इस दुनिया के इतिहास में एक इकलौता व्यक्ति जो 80 साल के उम्र में उसकी जवानी छाती है और अंग्रेजों को नाके चने चबे चना चबाते हैं, ऐसा योद्धा और उस परिवार के अगर व्यक्ति की प्रशासन द्वारा हत्या की जाती है, न्यायिक प्रक्रिया में इतना समय लगाया जाता है, तो मुझे लगता है कि यह देश का अपमान है। यह किसी क्षत्रिय समाज का अपमान नहीं है, यह देश का अपमान है। और बाबू वीर कुंवर सिंह की रगों में जो खून था, वही खून मुझे लगता है कि Bihar के एक एक व्यक्ति में दौड़ता है। और अब ये साबित करने का समय है कि हम बाबू वीर कुंवर सिंह के वंशज हैं, और ये साबित करने में अगर न्यायिक प्रक्रिया सही से नहीं दी जाती है, अगर सही जांच नहीं होता है, तो मुझे लगता है कि 23 तारीख को माननीय गृह मंत्री जी आरा की धरती पे आने वाले हैं और आरा की धरती के एक एक व्यक्ति को यह परिचय देना होगा कि ये बाबू वीर कुंवर सिंह की धरती है। बाबू वीर कुंवर सिंह के परपोत्र के साथ जो अपमान हुआ है, जो हत्या हुई है, उसका अगर सही जांच नहीं हुआ तो इसका भुगतान Bihar के साथ साथ देश की सरकार को भी करना होगा।
आप अधिवक्ता हैं, क्या लगता है इस बात को दबाने की कोशिश कर रही है क्या सरकार?
देखिए, सोशल मीडिया के माध्यम से अगर छपरा जिला में यह खबर आ जाती है, यह खबर अगर आप Patna में अब जानते हैं, तो आरा में जो हुआ है उस पर आपको ऐसा नहीं लगता है कि सरकार के मंत्रियों को, सरकार सरकार को, सरकार के प्रशासन को, जिला प्रशासन को, हर किसी को यह खबर पता है। और अगर किसी ऐसे योद्धा के लिए जो देश के लिए न्यौछावर हुआ है, जो इतिहास में अंकित है, अगर उसके परिवार के साथ Bihar प्रशासन न्याय नहीं कर सकता है, तो आपके और मेरी भागीदारी इस देश में, इस Bihar में कितनी होगी, यह सोचने का विषय है।
सबको पता है, आपने कहा कि सोशल मीडिया के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से सबको पता चल गया, लेकिन फिर भी न्यायिक जो जांच है उसमें इतना विलंब हो रहा है।
देखिए, सरकार मुझे लगता है कि फैसला लेने में डर रही है। मुझे तो यहाँ तक खबर आ रही है कि वहाँ पे बहुत कुछ ऐसा गलत हो रहा था जिसके विरोध में वीर कुंवर सिंह जी के परपोत्र खड़े हुए थे। बहुत कुछ ऐसा हो रहा था जो न्याय संगत नहीं था और उस न्याय के लिए जो व्यक्ति खड़ा था उस व्यक्ति की हत्या की। नॉर्मल हत्या नहीं हुई है, पीट पीट के कुचल के मारा गया है। तो यह निर्मम हत्या है और इस हत्या के खिलाफ पूरा Bihar खड़ा होगा।
कहीं ना कहीं पुलिस पदाधिकारी प्रशासन के मिली भगत है इस।
देखिए, यह तो जांच से पता चलेगा और मैं चाहूंगा कि सरकार इस पे जल्द से जल्द फैसला ले। सरकार पे लोगों को विश्वास है, लोगों को प्रशासन पे विश्वास है कि न्यायिक प्रक्रिया जल्द से जल्द हो। शायद सरकार के मन में वीर कुंवर सिंह के लिए सिर्फ इतना ही रह गया है कि उनके नाम पे सैकड़ों सम्मेलन Patna में कराए जाते हैं, जिनका क्रेडिट सरकार लेना चाहती है और कुछ नहीं करना चाहती है। जदयू में जिसकी अभी सरकार चल रही है उसमें एक एमएलसी कोटा दिया गया है, बस एक सम्मेलन कराने के लिए। साल में एक सम्मेलन कराया जाता है जिसमें पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार की भीड़ जुटाई जाती है और बाबू वीर कुंवर सिंह के नाम पे जुटाई जाती है, जिसमें नीतीश कुमार माननीय मुख्यमंत्री जी खुद वहां मौजूद रहते हैं।
बाबू वीर कुंवर सिंह के परपोते को लेकर तो आपने आवाज़ उठाई है अपनी। एक अधिवक्ता के तौर पे आपसे सवाल है कि Bihar के शराबबंदी कानून में संशोधन हुआ है, सदन के अंदर भी प्रस्ताव पारित हो गया, उसको कैसे देखते हैं एक अधिवक्ता के तौर पे, क्या खामियां हैं इस कानून में?
जैसे पहले तो सरकार को यह क्लियर करना होगा कि शराबबंदी Bihar में है या नहीं है। अगर शराबबंदी है तो इसका कोई मतलब नहीं बनता, इसका कोई औचित्य नहीं बनता कि पहली बार कोई शराब पिएगा तो उसको फाइन दे के छोड़ देना। मतलब है कि सरकार मानती है कि Bihar में शराब चालू है और हर जगह शराब बिक रही है। देखिए, एक लीपा पोती के लिए नया कानून लाया गया है।
क्या लगता है पुलिस का पॉकेट मोटा हो जाएगा?
देखिए, ये तो ये तो हमसे बेहतर आप जानते हैं कि जो कानून वहाँ से पास हुआ है वो कानून सड़क पे कितना उतरेगा। और शराब के नाम पे इस Bihar के एक एक चीज़ को, एक एक संवेदना को कुचला जा रहा है। शराबबंदी सिर्फ और सिर्फ किसी के घमंड का देन है और किसी को लगता है कि इस धरती पे अगर कोई जन्मा है तो कोई गलती नहीं कर सकता। मुझे लगता है कि माननीय मुख्यमंत्री जी को यह मान लेना चाहिए कि शराबबंदी आज के युग में Bihar के लिए संभव नहीं है और इसको निरस्त करना चाहिए।
तो ये थे हमारे साथ Patna High Court केअधिवक्ता ऋतुराज सिंह, जिन्होंने बाबू वीर कुंवर सिंह के परपोते की जो हत्या हुई है उसमें न्यायिक जांच को तेज करने की बात कही। वहीं उन्होंने कहा कि बाबू वीर कुंवर सिंह के नाम पर सिर्फ सम्मेलन कराए जाते हैं, लेकिन उनके परिवार को ही ये सरकार सुरक्षा नहीं दे पा रही। वहीं शराबबंदी कानून को लेकर कहा कि Bihar में शराबबंदी किसी के घमंड का नतीजा है। इशारों इशारों में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर ही हमला बोल दिया है अधिवक्ता साहब ने। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे The HD NEWS के साथ और देखते रहे The HD NEWS।